तो physics podcast में थर्ड episode हो चुका है, फोर्थ की बात। हाँ, बहुत सारे लोग सोचने लगे होंगे हाँ गलत बोल रहे हो, थर्ड हो चुका है, फोर्थ episode है ये, ठीक है। और अभी तक आपने kinematics, laws of motion, friction and अब circular motion, ठीक है। तो circular motion में बहुत सारी चीज़ें, बड़ा इंपॉर्टेंट मोशन है यार circular motion. बचपन में अगर छोटे में देखोगे तो अगर एक झूला याद आता है तो circular motion एक बड़ा मज़ेदार चीज़ है, है ना। कुछ कुछ चीज़ें याद आती होंगी आपको कि अगर धीमा करना हो तो सर उसमें थोड़ा पीछे चले जाते, डेफिनेटली वहाँ पे रोटेशनल और वो सारे पॉइंट्स आएंगे, बट बेसिक जो की पॉइंट है वो circular motion से ही शुरू होता है, मतलब जब आप मोशन को देखना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली बात ये मैं आपको बता दूं कि भाई पूरे मैकेनिक्स की जो जान है, जान मतलब जान क्या, किंग कह सकते हो मैकेनिक्स पे, कि जो सबसे ऊपर दिखता है, वैसे तो हर एक पार्ट उतना इंपॉर्टेंट है, है ना। तो रोटेशनल मैकेनिक्स एकदम से ऊपर ऐसा दिखता है कि अगर रोटेशनल में आप एकदम प्रो हैं तो मतलब आप फिजिक्स में एकदम अच्छे होंगे, ऐसा मानते हैं, ठीक है, है भी कि बहुत सारी चीज़ें यूज़ करते हैं वहाँ पे। तो रोटेशनल में सर्कुलर का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। इनफैक्ट अगर किसी रिजिड बॉडी के मोशन की बात करेंगे और अगर रोटेशनल मोशन की बात करेंगे तो हर पार्टिकल circular motion कर रहा होगा। तो एक clear idea about the circular motion बहुत ज़रूरी हो जाता है, एक तो वहाँ, और नॉर्मल लाइफ में भी बहुत सारी चीज़ें अगर आप देखेंगे तो circular motion से गवर्न हो रही होंगी, ठीक है, कि भाई किस तरह से कैसा मोशन हो रहा है, कैसा फोर्स लग रहा है, वो सारी चीज़ें आ रही होंगी। तो सबसे पहली बात कि क्या पढ़ना है सर्कुलर में, कैसे शुरू करना है, और सबसे इंपॉर्टेंट क्या अभी नहीं करना चाहिए, ठीक है, क्या अभी नहीं करना चाहिए। तो आप ऐसे शुरू करो कि circular motion है कि गोल गोल घूम रहा है, वहीं से स्टार्ट करो, गोल गोल कोई चीज़ घूम रहा है तो circular motion है। एक सर्कल ड्रॉ कर दिया, गोल गोल घुमा दिया। अब उसको देख करके सोचना शुरू करें कि क्या क्या हो रहा है। अब जैसे पेंसिल चलाना शुरू करेंगे, अरे गोल घूम रहा है मतलब हर टाइम पे डायरेक्शन चेंज हो रहा है, वेलोसिटी के डायरेक्शन, टेंजेंट ऑलवेज चेंज होता जाएगा, ठीक है। तो अगर टेंजेंट ऑलवेज चेंज होता जा रहा है मतलब डायरेक्शन चेंज हो रहा है, मतलब वेलोसिटी इज चेंजिंग। अब वेलोसिटी चेंज हो रहा है मतलब acceleration है। अगर ड्रेस में शर्ट एंड पैंट है, कोई एक चीज सिर्फ शर्ट बदल ली तो हम कहेंगे ना ड्रेस तो बदल रहा है भाई। तो वेलोसिटी में magnitude as well as direction, तो एक भी चीज बदल रही है तो पक्के तौर पर कह सकते हैं हाँ वेलोसिटी इज चेंजिंग। तो इवन uniform circular motion भी एक्सेलरेटेड मोशन होता है। तो आपको खबर लगी अच्छा मतलब एक्सेलरेटेड मोशन है। फिर वहां से देखेंगे कि एंगुलर डिस्प्लेसमेंट भी हो रहा है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट हो रहा है तो फिर ओमेगा भी होगा, angular velocity भी होगी, तो angular velocity लिख दीजिए, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट लिख दीजिए। फिर आप देखें अच्छा टाइम पीरियड लिख लेते हैं, फिर फ्रिक्वेंसी लिख लेते हैं। तो वो छोटी छोटी चीज़ों को मतलब सिंपल बेसिक लेवल पे सबको कनेक्ट करिए, फिर सोचिए कौन कैसे, मतलब उसमें थोड़ा सा प्रो हो जाए, मतलब उसमें एकदम कंट्रोल आ जाए, मतलब आपको दिखने लग जाए अच्छा ओमेगा फ्रिक्वेंसी टाइम पीरियड, अच्छा टॉप मोस्ट पॉइंट टिप की वेलोसिटी, टेंजेंशियल वेलोसिटी, उन सबको ठीक कर लिया।
तब आप देखेंगे कि अच्छा जो acceleration था वो डायरेक्शन को सिर्फ चेंज कर रहा था, तो डायरेक्शन को चेंज कर रहा था तो वी के परपेंडिकुलर होना चाहिए। तब तुम्हें लगेगा कि जब भी circular motion है तो एक पक्के तौर पे acceleration है जो ऑलवेज सेंटर की तरफ जा रहा है, और वो नेसेसरी acceleration हो गया for the execution of circular motion, and that is known as centripetal acceleration. अब उसको धीमे धीमे लॉज ऑफ मोशन से कनेक्ट करना शुरू कर देना। और एक चीज का ख्याल रखना, गलती से भी अभी तुरंत इसी मोमेंट पे रॉड और उसकी वेलोसिटी और फलाना करने की कोशिश नहीं करना। अभी पार्टिकल के हिसाब से उसके circular motion की बात करो, वो सब कुछ रिजिड बॉडी के रोटेशन के लिए पूरा रोटेशनल चैप्टर है। कई बार आपने देखा यहीं पे बच्चे फिर रॉड के एक पॉइंट को एंगल दे करके फिर उसकी टेंजेंशियल वेलोसिटी तो ओमेगा, भाई instantaneous axis of rotation and all rotational motion में पढ़ना है। अभी आप एक पार्टिकल के परफेक्ट circular motion पे जाएँ जहां पे क्लियरली सेंटर वेल डिफाइंड हो और उसके चारों तरफ पार्टिकल घूम रहा है। फिर इसके बाद आप देखो अच्छा तो एक फोर्स चाहिए सेंटर की तरफ, वो पता लग जाएगा। फिर आप पेंसिल से जब ड्रॉ कर रहे हैं तो आप देखो कि अगर मैं टेंजेंशियल वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड को भी बदलवाने लग जाऊं, कोई ऐसा ही एजेंसी हो जो वी के मैग्नीट्यूड को भी बढ़ाए, तब आपको पता लगता है कि ओह, along with that centripetal acceleration एक और acceleration होने की गुंजाइश है, and that is tangential acceleration. तो अगर कोई पार्टिकल circular motion कर रहा है, परफेक्ट सर्कल बना रहा है, तो दो दो acceleration होने की गुंजाइश थी, एक सेंटर की तरफ एक टेंजेंट की तरफ। तो जो नेट acceleration होगा ऐसे केस में वो दोनों के बीच में कहीं पे आएगा पक्के तौर पे। तो आपने यहीं से देख लिया, अच्छा uniform circular motion फिर non-uniform circular motion, ये आपको समझ आ गया। इस पे छोटे-छोटे सवाल लगा दीजिए, है ना, क्या कैसे हो रहा है। अब वहां से देखो कि वही जो centripetal acceleration आया वो वी स्क्वायर बाय आर कैसे आता है, सिंपल मैथ से डेराइव जरूर कर लीजिएगा इसको। ये डेरिवेशन बहुत क्लैरिटी ला के देगा। कई बार जब हमें कुछ tension in the rotating string वगैरह निकालना होगा तो बहुत फायदे मिलने हैं, ठीक है। तो एक बार ये centripetal acceleration निकाल लिया आपने, तब बात आएगी कि अच्छा ठीक है, अब एक रस्सी में पार्टिकल बांध के घुमा दो तो टेंशन निकालो, फलाना ढिमाना वो सब कुछ कर लो। तब एक बात आएगी कि क्या अगर कोई रोटेटिंग फ्रेम में हो तो क्या होगा। तो कोई अगर रोटेटिंग फ्रेम में हो तो क्या होगा, तब आप करेंगे कि आओ हो हो, रोटेटिंग फ्रेम में हो तो वो डेफिनेटली वो एक्सेलरेटेड फ्रेम ऑफ रेफरेंस, मतलब वो non inertial frame of reference हो जाएगा। अब लॉज ऑफ मोशन तो वैलिड नहीं है, तो फिर से एक एडजस्टमेंट की जरूरत होगी। तो एक एडजस्टमेंट की जरूरत होगी तो in terms of centrifugal force हम एडजस्टमेंट लगाएंगे, ठीक है। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स तब लगेगा जब आप रोटेटिंग फ्रेम में, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये ख्याल रखना। एक्चुअली हमें हैबिट हो जाती है, कोई घूम रहा है तो हम सेंट्रीफ्यूगल तुरंत लगाते हैं, बाहर लगा दिए। भाई वो तब लगा जब कोई रोटेटिंग फ्रेम में होंगे आप। और एक दूसरा मिसकंसेप्शन क्या होता है कि जो बॉडी घूम रहा है वही फ्रेम है।
भाई साहब कोई भी रोटेटिंग फ्रेम ले सकते हैं जो उसी angular velocity से घूम रहा हो और उसी एक्सिस के अबाउट घूम रहा हो, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लिखने का तरीका होता है m into omega square into r. M mass of the body जिस पे सेंट्रीफ्यूगल लगाना है, omega is the angular velocity of frame of reference and r is the separation between axis and the particle. कौन सा एक्सिस? जिस एक्सिस के अबाउट तुम्हारा फ्रेम घूम रहा है। मतलब अगर एक पार्टिकल को मैं एक्सिस पे एक्सिस पे ही घुमा दूं तो उस पार्टिकल के फ्रेम में एक दूर बैठा किसी एक्स डिस्टेंस पे कोई पार्टिकल भी अगर एम से घूम रहा, ओमेगा से घूम रहा है, तो फिर वहां पे हम लगा सकते हैं एम ओमेगा स्क्वायर आर। कहने का मतलब अगर वो नहीं भी, अगर ये पार्टिकल सिर्फ घूम रहा है, हम लोग वही ओमेगा इसलिए रखते हैं कि इस ऑब्जर्वर के फ्रेम में वो स्टेशनरी हो जाए, वो इक्विलिब्रियम में हो जाए, ताकि हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगाने के बाद नेट फोर्स को जीरो कर पाए। फिर से मैं समझा रहा हूं, अगर एक पार्टिकल घूम रहा है आर रेडियस पे, तो ऑब्जर्वर हम बिल्कुल एक्सिस पे भी घुमा सकते हैं उसी ओमेगा से, और इस ऑब्जर्वर के फ्रेम में भी एम ओमेगा स्क्वायर आर आएगा, या फिर इस ऑब्जर्वर को थोड़ी दूर से आर बाई टू से मैं घुमा सकता हूं ओमेगा से, फिर भी उस पे, उस रोटेटिंग ऑब्जर्वर के फ्रेम में उस circular motion कर रहे पार्टिकल पे एम ओमेगा स्क्वायर आर ही लगेगा। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कैसे लगता है ये बहुत तसल्ली से समझना है, फिर उसको अप्लाई करना, फिर हैबिट में ले आना है कि जब भी circular motion कर रही कोई चीज होगी तो हम कोशिश करेंगे कि उसी angular velocity से घूम रहे एक रोटेटिंग फ्रेम में जाके सॉल्व करें, तो चीजें बहुत आसान रहती हैं। अब देखो इसके एप्लीकेशंस बहुत हो जाएंगे। एक तो तुरंत शुरू कर देंगे आप बैंकिंग ऑफ रोड से। बैंकिंग ऑफ रोड, आप डायरेक्ट बैंकिंग ऑफ रोड में मत कूदिए, उसको एनएलएम के हिसाब से सोचिए कि यार अच्छा घूम रहा है, अगर फ्लैट रोड पे घुमाएंगे तो कार को centripetal acceleration कौन प्रोवाइड करेगा। अगर मैं ग्राउंड से सोच रहा हूं, अगर मैं रोटेटिंग फ्रेम में सोच रहा हूं तो उसको बाहर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को कौन बैलेंस करेगा, तो फ्रिक्शनल फोर्स एक्शन में आएंगे। तब फिर आपको इंजीनियरिंग का एक नमूना समझ आएगा, एक कहते हैं ना एक बहुत एग्जाम्पल समझ आएगा। हाईवे पे थोड़ा टेढ़ा कर दिया, बैंकिंग ऑफ रोड, तो उस टेक्निक का क्या फायदा हुआ, उस टेक्निक से कैसे हमने, अ, स्पीड ज़्यादा मेंटेन करने में एक सफलता पा ली कि भाई अगर हम हाईवे पे जा रहे हैं तो भाई higher speed, comparatively higher speed से टर्न ले पाए। तो उसमें होता है कि भाई जैसे किसी एंगल पे चले गए तो एक तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का एक कंपोनेंट अब तुम्हें बाहर स्किड कराने के उसमें है, अगर हम रोटेटिंग फ्रेम में सोचे, और एमजी जो पहले सीधा था वो एमजी का एक कंपोनेंट आ जाएगा जो उसको बचाने की भी कोशिश करेगा। फिर वहां से एक मैक्सिमम वेलोसिटी कितनी हो सकती है वो निकाल लें। तो इस तरीके से आप सर्कुलर कंप्लीट करते हैं। यहाँ पे उस पचड़े में ना जाएं कि रॉड है, फलाना है, वो घूम रहा है, इंस्टेंटेनियस इंस्टेंटेनियस एक्सिस वो सभी जब रिजिड बॉडी मोशन करेंगे आप, जब प्योर रोटेशनल मोशन की बात कर रहे होंगे, तब सारे पार्टिकल सर्कुलर वहां पे पढ़ना ज्यादा फायदेमंद होगा। तो इतनी चीजों पे ही फोकस करेंगे तो एच सी वर्मा सर की बुक बनाएंगे, हर सवाल बन जाएगा आपसे सर्कुलर के अंदर का।
ठीक है। लेकिन वहाँ पे देखेंगे circular motion में वर्क पावर एनर्जी की कई चीज़ें यूज़ की गई होंगी। तो वर्क पावर एनर्जी के बाद जैसे मोशन इन वर्टिकल सर्कल या कुछ ऐसा, वो सब कुछ वर्क एनर्जी यूज़ करके बनता है। तो प्योर circular motion की बात करें तो ये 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 पॉइंट्स आने थे और इस तरह से ही हमें पढ़ना चाहिए। और मज़ेदार जेई के हिसाब से कई बार तो दो दो तीन तीन सवाल एक बार आ चुके हैं, कभी एक बार एक सिंपल आ जाता है, तो इसको इग्नोर भी नहीं कर सकते, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर में इसका यूज़ होना है, ठीक है। तो इस तरीके से circular motion को पढ़िए, इसको समझ लेंगे आप, मतलब ये again application of laws of motion दिखेगा, ठीक है। फिर इसके बाद हम लोग वर्क एनर्जी पे बात करेंगे, तो उसमें एक बहुत फेमस स्टोरी जो फेनमैन साहब की है, मैं उसको डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो circular motion में इतना ही आ, मैं बताना चाह रहा था आपसे। अब अब थोड़ा सोचिएगा कि डेली लाइफ में आप कहाँ कहाँ circular motion के एग्जाम्पल देख सकते हैं, बहुत सारे मिल जाएंगे, बहुत सारे मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए फिर शेयर लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, कमेंट जरूर करिएगा। बाकी मैं अपनी तरफ से पूरी ऊर्जा लगा रहा हूँ कि बेहतर से बेहतर कंटेंट आपको प्रोवाइड किया जाए, तो आप भी बॉस जितना कर सकते हैं शेयर नॉर्मल तरीके से, आपका समय ख़राब ना हो, आपके आपसी रिलेशंस ख़राब ना हो, वो बने रहे, तो जहाँ पे गुड फेथ में चीज़ें होंगी आप ज़रूर शेयर करेगा। फिर मिलते हैं आपसे, ठीक है, ओके।